Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Anil और react material UI की इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं radio button की। Radio button किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। बेसिकली ये इस वीडियो के पॉइंट्स है। सबसे पहले हमें radio button को इंपोर्ट करना है, उसके अंदर कुछ यूआईज वगैरह को चेंज करने के लिए हम कलर्स वगैरह लगा सकते हैं, OnChange event किस तरीके से कॉल करेंगे और एक फंक्शन कैसे कॉल कर सकते हैं OnChange event के ऊपर, स्टेट्स कैसे यूज़ कर सकते हैं हम radio button के साथ में, सारी चीज़ देखने वाले हैं। सो स्टार्ट करते हैं। Uh, सबसे पहले मैं जाता हूँ app dot J S file के अंदर और uh, यहाँ पे हम बेसिकली इंपोर्ट करेंगे radio button को, right. So just right here import something from at the rate material core, right. और यहाँ पे बेसिकली लिख सकते हो रेडियो। सो इसके अंदर आपको बेसिकली radio button जैसे बोलते हो, बट जो इंपोर्ट करते हो वो रेडियो ही करते हो। सो आप इस तरीके से इंपोर्ट कर सकते हो, या फिर आप जो मैं आपको हर वीडियो के अंदर बताता हूँ कि दो तरीके से इंपोर्ट कर सकते हो। सो आप सेकंड तरीके से भी कर सकते हो, राइट। सेकंड तरीके से करने के लिए आपको जस्ट उसको डिफ़ॉल्ट इंपोर्ट करना है और यहाँ पे रेडियो लगाना है, राइट। सो सबसे पहले मैं एक radio button लेता हूँ यहाँ पे, राइट। और लेट्स इसमें कुछ वैल्यूज़ पुट करते हैं। मैं यहाँ पे इसकी वैल्यू डाल देता हूँ, लेट्स से मेल, राइट। और इसके साथ में बेसिकली जब आप यूज़ करोगे तो आपको कुछ टेक्स्ट वगैरह नहीं यूज़ कर पाओगे आप। बेसिकली जब आप टेक्स्ट वगैरह यूज़ करोगे तो आपको इसको फॉर्म के साथ यूज़ करना पड़ता है, राइट। तो आप नॉर्मल टेक्स्ट के लिए यहाँ पे एक स्पैन ले सकते हो, राइट। सो स्पैन के ऊपर आप ले सकते हो लेट्स से मेल, और चाहो तो आप इसको पूरे को एक डिव के अंदर भी बंद कर सकते हो, राइट, लाइक दिस। और सिमिलरली आप इसको पिक करके एक और फीमेल का भी यूज radio button बना सकते हो। This is male not make, and let's copy it and paste it, और यहाँ पे आप फीमेल कर सकते हो, राइट। सो अब आप देख सकते हो कि दो radio button आ गए हैं, लेकिन आप इन दोनों को अलग अलग से चेक कर पा रहे हो। सो radio button का बिहेवियर बेसिकली ये तो होता नहीं है, राइट। सो हम इसको कैसे ठीक कर सकते हैं? सो बेसिकली देखिए, इसके लिए हमें बेसिकली स्टेट यूज़ करनी पड़ेगी, और स्टेट हम तभी यूज़ कर पाएंगे जब हम कुछ इवेंट यूज़ कर पाएंगे, राइट। बट उससे पहले हम देख लेते हैं कुछ कलर्स वगैरह कैसे चेंज कर सकते हैं। सो लेट्स से मैं इसके ऊपर कलर प्रॉपर्टी यूज़ करता हूँ। कलर के अंदर आपको पता है तीन प्रॉपर्टी होती है, सेकेंडरी, प्राइमरी और डिफ़ॉल्ट। सो मैं यहाँ पे एक बार के लिए प्राइमरी प्रॉपर्टी यूज़ करूँगा, और जैसे ही प्राइमरी प्रॉपर्टी यूज़ करूँगा तो आप देख सकते हो कलर भी अलग अलग हो गया है, राइट। अगर आपको लग रहा है कि ये स्पैन और दोनों ठीक तरीके से काम नहीं आ रहे हैं तो आप इसको सेकंड बाद में भी यूज़ कर सकते हो, इनके साथ में लेबल भी यूज़ कर सकते हो, right. There is a lots of way कि आप इसके साथ में टेक्स्ट यूज़ करो।
कुछ इस तरीके से भी, राइट। और यहाँ पे भी मैं फीमेल ही कर देता हूँ, राइट। सो आप यहाँ पे आगे पीछे भी कर सकते हो, but this is look like a normal text. Okay, so अब मैं यहाँ पे एक OnChange इवेंट कॉल करता हूँ इस radio button के ऊपर। सो यहाँ पे बेसिकली मैं एक लिखूँगा, let's say OnChange, और OnChange के ऊपर आपको पता है कि हम एक फंक्शन कॉल कर सकते हैं या फिर एक यहीं पे स्टेट चेंज करवा सकते हैं, राइट। सो बेसिकली मैं एक फंक्शन बनाता हूँ यहाँ पे, हम्म, और उस फंक्शन का नाम मैं रखता हूँ लेट्स से टेस्ट फंक्शन और समथिंग, कुछ भी रख सकते हैं हम, राइट। और जैसे आप ये फंक्शन रखोगे सो इस फंक्शन को आप बेसिकली डिफाइन कर सकते हो directly. So let's make it here, just use it like const, right. और फॉर अ मोमेंट यहाँ पे मैं अलर्ट लगाता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ टेस्ट फंक्शन और समथिंग, राइट। और हम वापस यहाँ पे आते हैं और मैं इसको चेक करता हूँ तो आप देख सकते हो टेस्ट फंक्शन कॉल हो गया है। इस तरीके से भी कॉल कर सकते हो और एक नॉर्मल फंक्शन बनाना चाहो तो उसको भी कॉल कर सक-, कर सकते हो आप, it's totally up to you, right. अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इस फंक्शन की वैल्यू गेट करने की कोशिश करता हूँ, राइट। अब जब हम वैल्यू गेट करने की कोशिश करेंगे तो अब बेसिकली यहाँ पे एक इवेंट पास कर सकते हो लाइक दिस। और अब मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा कंसोल डॉट वन और मैं यहाँ पे ई गेट करता हूँ, और आप चाहो तो यहाँ पे ई डॉट टारगेट भी लिख सकते हो, राइट। इससे आपको थोड़ी सी और क्लियरिटी होगी। जैसे आप लिखोगे आपको पूरा पूरा जो कंटेंट होगा ये प्रिंट हो जाएगा। अब आप चाहो इससे वैल्यू निकाल लो, टाइप निकाल लो, जो मर्जी निकाल लो। अब मैं इससे वैल्यू निकाल रहा हूँ तो डॉट वैल्यू लिखूंगा, राइट। अब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो इसकी वैल्यू मेल आ गई है, परफेक्ट। सो अब मैं यहाँ पे एक यूज स्टेट भी कॉल करूँगा। सेम चीज़ आप यहाँ से भी कॉल कर सकते हो, इसको कॉपी करेंगे और अब यहाँ से भी सेम चीज़ कॉल करेंगे। अब आप जब फीमेल पे क्लिक करते हैं तो आपको फीमेल रिटर्न होता है क्योंकि इसकी वैल्यू फीमेल है, और मेल से आपको मेल की वैल्यू रिटर्न होती है। बट दोनों स्टिल चेक हो रहे हैं, हम इसी के ऊपर काम कर रहे हैं। देन मैं यहाँ पे एक स्टेट लूँगा, स्टेट लेने, लेने के लिए मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा बेसिकली यूज स्टेट, और यहाँ पे लिखूँगा कॉन्स्ट और स्टेट को डिस्ट्रक्ट करूँगा डिस्ट्रक्ट करूँगा और यहाँ पे मैं बेसिकली यूज़ करूँगा गेट जेंडर और let's just write here gender right और second one is set gender और यहाँ पे हम यूज़ कर सकते हैं यूज़ स्टेट। बाय डिफ़ॉल्ट इसकी वैल्यू आप जो मर्जी पुट कर सकते हो। लेट से मैं बाय डिफ़ॉल्ट इसकी वैल्यू फीमेल पुट करता हूँ, राइट। तो जैसे आप इसको फीमेल पुट करोगे तो जो ये जेंडर है इसको आपको वैल्यू से रिप्लेस कर देना है, राइट। या आप सॉरी एक्चुअली इसको आपको चेंज नहीं करना, अगर इसको चेंज करोगे तो वो वैल्यू इसके अंदर सेट हो जाएगी परमानेंटली, राइट। बट हमें इसके बेस के ऊपर चेक्ड एंड चेक्ड करवाना है, तो हम यहाँ पे एक प्रॉपर्टी होती है चेक्ड, और चेक्ड के अंदर हम बेसिकली इसके अंदर यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे कि क्या इसकी वैल्यू है वो आ, मेल है या फीमेल है। सो मैं बेसिकली यहाँ पे लिखूंगा gender triple equal to female. अगर फीमेल है तो ये वाली वैल्यू सेट होगी, और अगर मेल है तो यहाँ पे ये ट्रू हो जाएगा और इसकी वैल्यू सेलेक्ट हो जाएगी, राइट। तो आप देख सकते हो कि बाय डिफ़ॉल्ट फीमेल की वैल्यू सेलेक्ट हो गई है। अगर मैं बेसिकली यहाँ पे आके मेल कर देता हूँ तो आप चेक करोगे ऊपर वैल्यू वैल्यू सेलेक्ट हो जाएगी। और सिमिलरली अब मैं इस स्टेट को यहाँ पे अपडेट करवा दूंगा, राइट। सो मैं यहाँ पे लिखूंगा सेट जेंडर और यहाँ पे लिख दूंगा मैं E dot target dot value, यानी कि जो हमने यहाँ पे कंसोल करवाई थी। अब देखिए अब एक ही चीज़ सेलेक्ट होगी, मैं फीमेल करता हूँ फीमेल सेलेक्ट हो गई है, मेल करता हूँ मेल सेलेक्ट हो गई है, बिकॉज ये वैल्यू बार बार चेंज होती है और एक से ही मैच हो गया तो मेल से या फिर फीमेल से, राइट। आप फिर से ट्राई कर सकते हो। अगर आप थर्ड वैल्यू लेते हो तो वो भी ले सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेट्स से कि मैं यहाँ पे एक और वैल्यू ले लेता हूँ और यहाँ पे पुट कर देता हूँ other, right, like this. And अब हम देखते हैं, let me check what's wrong with that. Okay, I think अभी ठीक है या अभी भी प्रॉब्लम है, अभी ठीक है। सो जस्ट हमें यहाँ पे एक और नया डिव जस्ट स्टार्ट करना था, वो हमने कॉपी नहीं करा था, एंड अभी हमारे पास तीन आ गए। तो अब मैं जो मर्जी सेलेक्ट कर रहा हूँ इसमें से वही सेलेक्ट हो रहा है। कलर भी हम यहाँ पे अब मैंने आपको जैसे बताया कि वो चेंज कर ही सकते हैं। सो दैट्स ऑल अबाउट कि हम एक radio button कैसे यूज़ कर सकते हैं, उसके बाद फंक्शंस वगैरह स्टेट वगैरह कैसे यूज़ कर सकते हैं। सो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। Bye bye, take care.